गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Villagers concept में। तो फ्रेंड्स, आज का जो Video है यह EDUTERIA publication का model set है Bihar SSC के लिए, और आज हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का सातवां Model practice set। ठीक है फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बगल में घंटी का निशान होगा, उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और Video अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं इस टेस्ट सीरीज़ का पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस, इसमें कि निम्न में से कौन कपड़े धोने के साबुन में फीलर के रूप में काम नहीं आता है। फीलर के रूप में काम नहीं आता है। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ग्लिसरॉल। ठीक है, देखिए ग्लिसरॉल या फिर ग्लिसरीन आप बोल सकते हैं। ग्लिसरॉल या ग्लिसरीन एक कार्बनिक यौगिक है जो तेल और वसा में पाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो। और देखिए क्वेश्चन नंबर दो जो यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में निम्न में से कौन सा जीवाणु विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया में भाग लेता है। विनाइट्रीकरण हो जाएगा, देखिए यहाँ पे विनाइट्रीकरण हो जाएगा। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, स्यूडोमोनास। स्यूडोमोनास जीवाणु जो है विनाइट्रीकरण की प्रक्रिया में भाग लेता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे थ्री नंबर, और इसमें कह रहा है कि निम्न में से किस विटामिन को थायमीन कहा जाता है। निम्न में से किस विटामिन को थायमीन कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए विटामिन बी वन को थायमीन कहा जाता है। ठीक है, विटामिन बी वन को थायमीन कहा जाता है, याद रखिएगा। बात करें देखिए बी ट्वेल्व की, तो देखिए बी ट्वेल्व जो है इसे साइनोकोबालामिन कहा जाता है। विटामिन जो बी टू है इसे राइबोफ्लेविन कहा जाता है। और बी बी वन को तो थायमीन कहा ही जाता है। और विटामिन बी सिक्स जो है इसे पायरिडॉक्सिन कहा जाता है। ठीक है, क्या कहा जाता है? पायरिडॉक्सिन कहा जाता है। चलिए देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे फोर नंबर, और देखिए क्या इस क्वेश्चन में दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है। दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होता है। सही आंसर है इसका घट जाएगा। क्या होता है? घट जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें कह रहा है कि एफ्लाविस का उत्पादन होता है किसके द्वारा। एफ्लाविस का उत्पादन, सही आंसर है कवक के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए कवक द्वारा एफ्लाविस का उत्पादन किया जाता है। एफ्लाटॉक्सिन एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है जो खाद्य विषाक्तता उत्पन्न करता है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें कह रहा है कि रासायनिक समीकरण किस नियम के अनुसार संतुलित होती है। रासायनिक समीकरण किस नियम के अनुसार संतुलित होती है।
ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा द्रव्यमान संरक्षण नियम से। द्रव्यमान संरक्षण नियम से जो है रासायनिक समीकरण संतुलित होता है। ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, इसका सही आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है परमाणु में धनावेशित कणों की उपस्थिति को सर्वप्रथम निम्न में से किसने दर्शाया था? परमाणु में धनावेशित कणों की उपस्थिति को सर्वप्रथम निम्न में से किसने दर्शाया था? सही आंसर है देखिए गोल्डस्टीन। गोल्डस्टीन जो है सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। आइए देखते हैं अब अगला क्वेश्चन कह रहा है इस क्वेश्चन में हीमोफीलिया एक आनुवांशिक विकार है, इसमें क्या होता है? हीमोफीलिया एक आनुवांशिक विकार है, इसमें क्या होता है? सही आंसर हो जाएगा इसका देखिए ऑप्शन नंबर बी, एक प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है जो रक्त के स्कंदन के लिए आवश्यक होता है। ठीक है, एक प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है जो रक्त के स्कंदन के लिए आवश्यक है। ऑप्शन नंबर बी होगा सही। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन जो यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में निम्न युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? कूट का चयन करें। सही आंसर है देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे हो जाएगा केवल थ्री, यानी कि पोलियो जो है ओपीवी यहाँ पे दिया हुआ, देखिए पोलियो जो है ओपीवी दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इसमें क्या रहा है कि ओपीवी जो है ओरल जिसको कि ओरल पोलियो वैक्सीन कहा जाता है, पोलियो की वैक्सीन है ना कि दवा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पे देखिए दिया हुआ। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दस हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर दस जो यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में निम्नलिखित में से किस पौधे को जड़, तना और पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए स्पायरोगैरा को जो है जड़, तना तथा पत्तियों में विभेदित नहीं किया जा सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ग्यारह नंबर, और कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से कौन सा दुग्ध प्रोटीन है? कौन सा इनमें से दुग्ध प्रोटीन है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए कैसीन जो है, कैसीन को दुग्ध प्रोटीन भी कहा जाता है, याद रखिएगा। दूध का रंग जो उजला होता है वो कैसोन कैसीन प्रोटीन के कारण ही होता है, और उसका जो पीला रंग होता है वह कैरोटीन प्रोटीन के कारण होता है, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि एंटीबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? एंटीबायोटिक्स के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एंटीबायोटिक्स के दुष्प्रभाव में डिप्थीरिया, फाइलेरिया और चेचक शामिल होते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, और इसमें कह रहा है कि यकृत में यूरिया का संश्लेषण होता है किसके द्वारा? यकृत यानी कि लीवर में यूरिया का संश्लेषण होता है किसके द्वारा?
सही आंसर है देखिए इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ऑर्निथिन चक्र के द्वारा। ऑर्निथिन चक्र के द्वारा जो है यकृत यानी कि लीवर में यूरिया का संश्लेषण होता है। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए फोर्टीन नंबर क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है फ्रेंड्स कि इनमें से कौन कार्बोहाइड्रेट मोनोसेकेराइड है? इनमें से कौन कार्बोहाइड्रेटेड मोनोसेकेराइड है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा देखिए ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज। ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज जो है यह कार्बोहाइड्रेटेड मोनोसेकेराइड है। ऑप्शन नंबर ए होगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा फिफ्टीन। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन है कह रहा है इस क्वेश्चन में यदि किसी गेंद को ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर फेंका जाए तो गुरुत्वीय त्वरण किस दिशा में आरोपित होता है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गेंद की गति की विपरीत दिशा में। गेंद की गति की विपरीत दिशा में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन नंबर कह रहा है इसमें रासायनिक रूप से जल क्या होता है? रासायनिक रूप से जल है क्या? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा एक ऑक्साइड। रासायनिक रूप से जल क्या है? तो एक ऑक्साइड है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी इसका सही आंसर होगा। देखिए रासायनिक रूप से जल जो है एक ऑक्साइड है जो रंगहीन, गंधहीन एवं स्वादहीन होता है। जल ठोस, द्रव एवं गैस तीनों अवस्था में पाया जाता है, याद रखें। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। देखेंगे अगला अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें गति के दूसरे नियम के अनुसार किसी दिए हुए बल के लिए उत्पन्न त्वरण व्युत्क्रमानुपाती होता है किसके? सही आंसर है वस्तु के द्रव्यमान के। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एटीन हो जाएगा। और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में अनुप्रस्थ तरंगे क्या है? अनुप्रस्थ तरंगे क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इन तरंगों में माध्यम के कण तरंगों के संचरण की दिशा के लंबवत दिशा में कंपन करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक है क्या? वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक क्या है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लाइकेन। सूचक क्या है? तो लाइकेन है। ऑप्शन नंबर एक जो है, ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए लाइकेन जो है कवक और शैवाल का सहजीवी होता है। कवक और शैवाल का सहजीवी होता है जो वायु में सल्फर डाइऑक्साइड द्वारा प्रदूषण का सूचक होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कटहल में खाने योग्य भाग कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा देखिए सहपत्र और परिदल पुंज। ठीक है, सहपत्र और परिदल पुंज जो है कटहल में खाने योग्य भाग है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं हम अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो दिया हुआ है कह रहा है इस क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंगों का गुण नहीं है? निम्न में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंगों का गुण नहीं है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा विद्युत चुंबकीय तरंगे व्यतिकरण तथा विवर्तन नहीं दिखाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन और देखिए इसमें कह रहा है कि रसायन प्रयोगशाला में उपयोग में लाए जाने वाले लिटमस प्राप्त किया जाता है किससे?
सही आंसर है लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। चलिए देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इसमें कि बाह्य कर्ण का कठोर लचीला भाग बना होता है किसका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उपास्थि यानी कि कार्टिलेज का। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें एक्वारेजिया में नाइट्रिक एसिड एवं हाइड्रोक्लोरिक एसिड निम्न में से किस अनुपात में उपस्थित रहते हैं? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक अनुपात तीन में, ठीक है। एक अनुपात जो है इसमें देखिए नाइट्रिक एसिड का होता है, जबकि हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो अनुपात यानी कि रेशियो वह कितना होता है, थ्री होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें साठ वाट का एक रेडियो यदि पचास घंटा चला हो तो उसके द्वारा कितना विद्युत ऊर्जा का उपयोग किया गया? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा तीन किलो वाट पर घंटा। चलिए देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स नंबर कह रहा है इसमें ग्राम सभा की सदस्यता हेतु प्रत्येक ग्रामीण की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, यहाँ पे कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। ग्राम सभा की सदस्यता हेतु प्रत्येक ग्रामीण की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो 18 वर्ष होनी चाहिए, ऑप्शन नंबर डी। देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए कह रहा है इसमें बिहार में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। बिहार में प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? तो उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। जबकि बिहार में अंतिम बार जो राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था वह हुआ था, याद रखिएगा, 2005 ईस्वी में, ठीक है, 2005 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें आपात उपबंध का संबंध संविधान के किस भाग से है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ पे डी, भाग 18 से, भाग 18 से याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे उनतीस नंबर, और इस क्वेश्चन में है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। देखिए अनुच्छेद 50 जो दिया हुआ है यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि, यह सही सुमेलित नहीं है, ठीक है। अनुच्छेद 50 में जो है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, जबकि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की अभिवृद्धि जो है अनुच्छेद इक्यावन में वर्णित है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे, और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में भारत के संविधान के अंतर्गत धन विधेयक को प्रस्तुत किया जाता है किसमें? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा लोकसभा में। भारत के संविधान के अंतर्गत धन विधेयक को प्रस्तुत किया जाता है कहाँ पे? तो लोकसभा में, ऑप्शन नंबर ए। आइए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे सौंपती है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष को। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे सौंपती है? तो लोकसभा अध्यक्ष को जो है ये अपना रिपोर्ट सौंपती है। चलिए देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी टू नंबर, और देखिए कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से किसने या किन्होंने राष्ट्रपति नियुक्त होने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया?
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नीलम संजीवा रेड्डी। उपरोक्त में नीलम संजीवा रेड्डी ही ऐसे राष्ट्रपति रहे हैं जिन्होंने उपराष्ट्र के उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कह रहा है मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु संविधान सभा द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ पे डी, सरदार वल्लभ भाई पटेल। मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों हेतु संविधान सभा द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो वह थे Sardar Vallabh Bhai Patel. Option number D होगा। आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि किस वर्ष यूरोप में अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के मध्य सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हुआ था? किस वर्ष? सही आंसर है देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में। सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में यूरोप में अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के मध्य सप्तवर्षीय युद्ध प्रारंभ हुआ और यूरोप में युद्ध प्रारंभ होने से भारत में भी अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के मध्य तृतीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ छप्पन से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी तक, ठीक है, और इस युद्ध में पराजित होकर फ्रांसीसी भारत में प्रभावहीन हो गए थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि हिंदी भाषा के प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन किस स्थान से हुआ था? ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा डी, कोलकाता से, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स हो जाएगा। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो थर्टी सिक्स है यहाँ पे कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन दादा भाई नौरोजी ने नहीं किया था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा Bombay Presidency Association. Bombay Presidency Association जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। देखिए बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन जो है यह दादा भाई नौरोजी ने नहीं बल्कि बदरू बदरुद्दीन तैयब जी, जी के टी तैलंग एवं फिरोज शाह मेहता के द्वारा जो है गठित किया गया था। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी सेवन नंबर, और कह रहा है इस क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा कार्य उन्नीस सौ इकतीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में हुआ था? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। देखिए एक, दो और तीन, ठीक है, एक, दो और तीन मौलिक अधिकारों का प्रस्ताव जो है पारित हुआ, आर्थिक नीति का प्रस्ताव पारित किया गया और गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन किया गया। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे थर्टी एट नंबर, और इसमें है कांग्रेस के सूरत विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? कांग्रेस के सूरत विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए लॉर्ड मिंटो टू जो है उस समय भारत के वायसराय थे। और देखिए कांग्रेस का जो सूरत विभाजन हुआ था वह हुआ था उन्नीस सौ सात ईस्वी में। कब हुआ था? उन्नीस सौ सात ईस्वी, याद रखिएगा। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि बिहार में निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान छात्रों द्वारा स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था? स्वराज ट्रेन का संचालन किया गया था।
ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा सी, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बिहार में एक विशेष घटना घटित हुई थी। यहाँ के छात्रों द्वारा कुछ रेलगाड़ियों पर कब्जा कर इसका प्रयोग आंदोलन के प्रचार प्रसार हेतु किया गया और इस ट्रेन का नाम स्वराज ट्रेन रखा गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में किस मुगल शासक ने दो आसपा एवं सिंह आसपा की नीति को लागू किया? सही आंसर है देखिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जहांगीर ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। सतनामी विद्रोह किस मुगल शासक के समय हुआ था? सतनामी विद्रोह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा औरंगजेब के समय में। सतनामी विद्रोह जो है औरंगजेब के समय में हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और कह रहा है इसमें ऋग्वेद काल में किस नदी को सर्वाधिक पवित्र नदी माना गया है? किस नदी को? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सरस्वती नदी को। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और इस क्वेश्चन में दिया हुआ है निम्नलिखित में से किस महाजन पद का संबंध बिहार से नहीं है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा यहाँ पे डी वत्स। देखिए वत्स महाजन पद का संबंध जो है वह बिहार से नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 44। और देखिए कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से किस शासक ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर वहां से बुद्ध का भिक्षापात्र एवं एक अनोखा कुक्कुट अपने साथ ले गया था? ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी, डी यहाँ पे कनिष्क, ठीक है। कनिष्क ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण कर वहां से बुद्ध का भिक्षापात्र एवं एक अनोखा कुक्कुट अपने साथ ले गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 45 नंबर। और देखिए क्या रहा है इस क्वेश्चन में, बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक ने। ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन 46 नंबर। और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 46 है कह रहा है इसमें निम्नलिखित में से उत्तर दिशा की ओर के क्रम वाली पर्वत श्रेणी कौन सी है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा देखिए पीर पंजाल पर्वत श्रेणी, लद्दाख पर्वत श्रेणी, जास्कर पर्वत श्रेणी और काराकोरम पर्वत श्रेणी, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 47 नंबर। और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि सूची वन का मिलान सूची टू से करे और सही उत्तर को चुने। एक तरफ नदियां, दूसरे तरफ उसकी सहायक नदियां दिया हुआ है। देखिए सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ए का फोर हो जाएगा। कृष्णा का जो सहायक नदी है वह है भीमा। बी का थ्री हो जाएगा यानी ब्रह्मपुत्र का जो सहायक नदी है वह है तीस्ता। सी का दो हो जाएगा यानी गोदावरी का जो सहायक नदी है वह इंद्रावती। और यमुना की सहायक नदी कौन सा है? चंबल है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 48 नंबर। और देखिए क्या है इस क्वेश्चन में, कोरोमंडल तट का विस्तार है।
ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कुमारी अंतरीप से कृष्णा नदी डेल्टा तक। कुमारी अंतरीप से कृष्णा नदी डेल्टा तक कोरोमंडल तट का विस्तार है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन हो जाएगा और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है पीली क्रांति किस फसल के उत्पादन से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा देखिए तिलहन उत्पादन से, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही सुमेलित है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे देखिए मसाई पूर्वी अफ्रीका, मसाई जनजाति जो है कहाँ? पूर्वी अफ्रीका में रहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे 51 नंबर कह रहा है इसमें भारत में निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी नवीनतम है? भारत में निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी नवीनतम है? देखिए हिमालय श्रेणी जो है यह नवीनतम है। हिमालय श्रेणी जो है नवीन वलित पर्वत का उदाहरण है तथा यह दिए गए विकल्पों में नवीनतम श्रेणी है। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे 52 नंबर और इसमें है एक चंद्र दिवस की अवधि होती है कितनी? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा देखिए 24 घंटे और बावन मिनट। नेक्स्ट है सौभाग्य योजना संबंधित है किससे? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एक नवजात बालिका की जन्म पर वित्तीय सहायता के प्रावधान से। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे 54 नंबर और इसमें कह रहा है कि अटल नव प्रवर्तन यानी कि इनोवेशन मिशन किसके अधीन स्थापित किया गया है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नीति आयोग के अधीन। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित सूचकांकों में से कौन सा मानव विकास सूचकांक यानी कि एच डी आई की गणना में सम्मिलित नहीं किया जाता है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सामाजिक असमानता, ऑप्शन नंबर डी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में भारत में सेवा कर किसकी सिफारिशों से लागू हुआ? भारत में सेवा कर किसकी सिफारिशों से लागू हुआ? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राजा जे चेलैया समिति, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है भारत में नाबार्ड बैंक पुनर्वित्त उपलब्ध नहीं कराता। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा निर्यात आयात बैंक को, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 58 और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 58 यहाँ पे दिया हुआ है कह रहा है इसमें सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा इसका देखिए महासागर। महासागर जो है सबसे अधिक सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 59 नंबर कह रहा है इसमें इनमें से कौन खाद्य श्रृंखला का निर्माण करता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा घास, बकरी और आदमी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे साठ नंबर कह रहा है इसमें कि सूची वन का सूची टू से मिलान करें और सही उत्तर को चुनें। एक तरफ राज्य, दूसरे तरफ उसका राष्ट्रीय उद्यान दिया हुआ है।
ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ए का क्या हो जाएगा? दो। उत्तराखंड में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? तो राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है। उसके बाद बी का फोर है, यानी कि असम में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? तो मानस। सी का थ्री है, उड़ीसा में जो है, उड़ीसा में सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान है। और बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो कर्नाटक में है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में की गई थी और यह रूस के सहायता से की गई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। तो नेक्स्ट है, किस देश की संसद का नाम फेडरल असेंबली है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, देखिए तुर्की की संसद का नाम क्या है? Federal assembly. Option number A होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें है लाली वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? लाली वन्य जीव अभ्यारण्य यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन 64 नंबर, और इसमें है वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, देखिए अक्टूबर के पहले सप्ताह में वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। कब? तो अक्टूबर के पहले सप्ताह में। ऑप्शन नंबर ए होगा। देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसमें कह रहा है कि किस राज्य सरकार द्वारा हमर बेटी हमर मान योजना की शुरुआत की गई है? किस राज्य सरकार के द्वारा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, देखिए यह छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा हमर बेटी हमर मान योजना की शुरुआत करी गई है। चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि स्मोक एंड एशेज पुस्तक के लेखक कौन है? सही आंसर हो जाएगा option number C Amitabh Ghosh. Option number C होगा। उसके बाद देखेंगे अगला क्वेश्चन, कॉर्पेट 2023 सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत तथा किन देश के मध्य होता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा भारत और थाईलैंड के बीच में। थाईलैंड इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 68 नंबर, और देखिए क्वेश्चन नंबर जो 68 दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में भारत का स्थान क्या है? इसमें भारत का स्थान क्या है? ऑप्शन नंबर देखिए सी हो जाएगा 135वां स्थान है इसमें भारत का। नेक्स्ट है बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, देखिए ऋतुराज अवस्थी। ऋतुराज अवस्थी को बाईसवें विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में है कि अनवर इब्राहिम हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? Anwar Ibrahim. Option number A हो जाएगा, देखिए मलेशिया। मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इब, अनवर इब्राहिम को। ऑप्शन नंबर ए देखेंगे अगला क्वेश्चन, और कह रहा है इसमें विश्व स्वास्थ्य दिवस 2023 का विषय क्या है?
ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा देखिए health for all. Health for all जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे 72 नंबर और देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि एशियन गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा देखिए चीन में। एशियन गेम्स जो है 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह चीन में जो है इसका आयोजन किया गया। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे 73 नंबर कह रहा है इस क्वेश्चन में भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी कि सभी, Pierre Agostini, Ferenc Krausz, Eli N L'Huillier. तो देखिए इन सभी को जो है भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 74 नंबर और इसमें कह रहा है कि अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा देखिए केरल। केरल इसका सही आंसर होगा। चलिए देखते हैं वो नेक्स्ट क्वेश्चन और इसमें कह रहा है कि बजट 2023-24 में केंद्र सरकार ने देश के कितने ब्लॉकों में आकांक्षी ब्लॉक योजना कार्यक्रम की शुरुआत की है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 500 ब्लॉक में। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था EDUTERIA PUBLICATION का Bihar SSC के लिए आज सातवां Model Practice set और इसमें हम लोग टोटल 75 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा।